है लो एब्रिवन कैसे हो आप सब आई होप कि आप सब अच्छे होंगे एट होम कुकिंग में आपका मोस्ट वेलकम है फ्रेंड्स मैं शकर पारे की आज रेसिपी लेकी आई हूँ शकर पारा बनाने के लिए दो कटोरी में भरके मैदा ले ली हूं अच्छे से चान ली हूं जिस कटोरी से मैदा ले थी उसी कटोरी से आधी कटोरी में घील होंगी हynnud pard की हूं जिसको इस में हम डाल देंगेक अच्छे से और इसमें हम बहुत थोड़ा सा नमक भी डालेंगे अब आप सोचते होंगे शकर पारे में नमक जी हां सकर पारे में थोड़ा सा आप नमक ज़रूर डाले और इसमें अफ्लेवर के लिए यह हम सौंफ का पाउडर डालेंगे आप अगर फॉंफ नहीं घाते हो तो इसको भी कर सकते हैง अब इसको हम अच्छे से मसल लेंगे आप घी के जगर पी रिफाइनड ऑयल का भी यूज कर सकते हैं अगर घी नहीं पसंदे या नहीं डालना चाहते हैं तो आप रिफाइंड भी डाल सकते हैं और इसको हम अच्छे से इसको मसलेंगे तब ही हमारे सकरपारे अच्छे होंगे देखे फ्रेंड्स यह अच्छे से मसल गया हैं मुट्यां बदने लगी हैं अब हम इसमें हलका गर्म दूद ले लेंगे और उसी से थोड़ा थोड़ा डालके हम गूद लेंगे एक ही बाद जादा दूद न डालें इससे यह गीला हो जाएगा और गीला हो जाएगा तो सकरपारे अच्छे बनेंगे नहीं और यह थोड़ा थोड़ा डालके हम इसको डो लगा लिए देखिए एक बढ़िया सा डो लग गया है अब इसको हम ढख के रख देंगे अच्छे से 15 मिनट के लिए रेस्ट देंगे इसको और जिस कटोरी से मैदा लेती उसी कटोरी सी आधी कटोरी दूद में गुद गया है अब चलिए हम 15 मिनट के बाद इसको फटा फट से बेल केक शेप दे देते हैं आपको जैसा भी शेप देना हो शकर पारे का दे सकते हैं देखे इसको मैं ज्यादा मोटा भी ने रखी हूं और ज्यादा पतला भी नहीं है क्योंकि यह तेल में जाते ही यह फुलने लगेगा आप अपने पसंद का शेप दे सकते हैं कटिंग और इसको फ्राइ कर लेंगे देखे फ्रेंड्स यह ज़्यादा मौटे भी और ज्यादा पतले भी नहीं है सब कटिंग हो गई है अब फटा फट से हम फ्राइ कर लेते हैं यह फ्राइए के लिए मैं तेल गरम कर ली हूं अब इसमें मैं सब डाल दूंगी सारे शकरपारे की कटिंग को डाल दूंगी और हमेशा आप जब भी शकरपारा बनाएं तो इसको फ्लेम को आप लोही रखें मिडियम या हाइ टो ना रखें अंदर से आप लुट से रहता है तो आप हमेशा लोही पो फ्लेम करें यह पर पहल पे बहुत पर बहुत किस्पा बना है अप जरूर यह रहता है आप अएक दोsmith और पार आँ अब इसकोफे क्टरी निकाल लेते हैं दूसरे अदूसरे अजित चासनी बनाते हैं ये चासनी बनाने के लिए चीनी ले लिए लिए डोग टुनेळे और अधी वह मैं चीनीु उख लगवाऊों है तार करके खरे टाल हो तर यको डाल कर दोगी और इसको टार करना की पीक बरतन में आइक खरें खरें और दो और परें में देए फाटरर्द में स notch आर जिखेंगे चासनी बनाते ना उसको हम डाल देंगे और मिलाते रहेंगे ताकि यह सारा शुगर एब्सॉर्ब कर लें जितनी चासनी है पारे एब्सॉर्ब कर लें देख सकते हैं ऐसी मिलाते रहना है ये दू मिनट के बाद देखिए चिपचिपी होने लगी है श्रोग कर लिया है सारा चासनी पांच से साथ मिर्ट में ऐसा दीखने लगा है खाने के लिए अब इसे सर्फ कर देते हैं तो फ्रेंड्स इधर सर्फ कर दी हूँ और यह फटा फट से बन जाती है और बहुत ही टेस्टी बनी है आप जरूर ट्राइ करें और रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक सियर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी न भूलें और सही मेजर्मेंट से बनाएंगे तो शकर बारे बहुत ही अच्छा बहुत ही खस्ता होंगे